हाँ बेटा, शुरू करें। तैयार हो सब लोग? गुड। आज हम पढ़ने जा रहे हैं बेटा पास्ट परफेक्ट टेंस। अच्छा ये बताओ, जो हम बता रहे हैं वो समझ में आ रहा है कि नहीं? देखो बेटा, सीधे सीधे शॉर्टकट ये है कि कर्ता के ठीक बाद जो भी क्रिया आती है वही टेंस बनाती है। बात पक्की? उस क्रिया के बाद अगर इन्फिनिटिव लगता है तो टेंस वही रह जाता है, लेकिन उस क्रिया के बाद अगर प्रोग्रेसिव फॉर्म लगाते हो, यानी कि आईएनजी फॉर्म लगाते हो, तो बनता है कंटिन्यूअस। और अगर उस क्रिया के बाद पास्ट पार्टिसिपल लगाते हो, यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो बनता है परफेक्शन। यही इसका मूल कंसेप्ट है। पूरी बात सुना? तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं बेटा पास्ट परफेक्ट टेंस, ठीक है। पास्ट माने भूत, परफेक्ट माने पूर्ण, टेंस माने काल। अब देखो ये कौन सा टेंस है जिसके लिए यह लगता है बेटा, कौन सा काल है। तो ये देखो, ये तो प्रेजेंट है। प्रेजेंट एक बिंदु होता है बेटा, ठीक है। प्रेजेंट एक क्या होता है? बिंदु होता है। इसके आगे जो बनेगा वो फ्यूचर होगा। तो प्रेजेंट का पास्ट यहाँ पे आएगा, पास्ट समय की ये पोजीशन जो है पास्ट की है। और पास्ट परफेक्ट यानी कि पास्ट के पहले जो यहाँ पर काम होगा इसे पास्ट परफेक्ट कहते हैं। यह समय आप पढ़ने जा रहे हो, समय समझ रहे हो? कौन सा समय? Past perfect. प्रेजेंट का पास्ट पास्ट होता है, पास्ट का पास्ट पास्ट परफेक्ट होता है, ठीक है। और इतना बता दिया बेटा, कर्ता के ठीक बाद जैसे ही पास्ट फॉर्म लगेगी वैसे ही पास्ट टेंस बनेगा, और उसके बाद थर्ड फॉर्म लगा देंगे तो क्या बन जाएगा? परफेक्ट बन जाएगा। शुरू करें। देखिए बेटा, एक बात पहचान देखो, इसकी पहचान बेटा चुका था, चुकी थी, चुके थे, लिया था, दिया था, खाया था, पिया था, नहाया था, धोया था, की थी, ली थी, दी थी, दुनिया भर की पहचान है। लेकिन बेसिक पहचान ये चुका था, चुकी थी, चुके थे। नियम आपके सामने है, सब्जेक्ट चाहे वह एक वचन का हो चाहे बहुवचन का हो, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, हैड लगाना, वर्ब की थर्ड फॉर्म, पास्ट परफेक्ट बन जाएगा। जब तक थर्ड फॉर्म नहीं लगाओगे तब तक परफेक्ट नहीं बनेगा। जैसे कहा बेटा ना, शुरू करें।
Yes sir.
जैसे कहा बेटा, मोहन कमरे में अपने भाई को पत्र लिख चुका था।
कौन सा टेंस है बताइए?
Past
पास्ट परफेक्ट है बेटा। देखिए इधर, पूरे अंग्रेजी ग्रामर में बता चुके आपको, कार्य को परफेक्शन देने के लिए पास्ट पार्टिसिपल का प्रयोग करते हैं। यह वर्ब की तीसरी अवस्था होती है और हुआ हुए हुई अर्थ रखती है। बचा क्या? Past tense. Past tense बनाना आपको आता है, लेकिन पहचान तो मिलनी चाहिए ना, रटो नहीं कोई चीज़। देखिए बेटा, पास्ट बनाने के लिए पहचान चाहिए, तो अब कुछ हम, यह वाक्य है, यह एक प्रमेय है, इस प्रमेय को सिद्ध करना है तो आपको रचना करनी पड़ेगी, ठीक है। रचना कुछ ऐसी करो कि यहाँ ता था ती थी ते थे आ जाए, अर्थ भी ये रह जाए, तो कोई शिकायत नहीं ना। देखो बेटा, चुका था को हटा करके हम लोग जोड़ेंगे हुआ रखता था। देखो दोनों का टेंस एक नहीं। मोहन पत्र लिख चुका था या लिख के रखे था, लिख चुका था या लिख के रखे था, दोनों का अर्थ एक ही हुआ। उसी को हमने शुद्ध बना के पढ़ दिया कि मोहन कमरे में अपने भाई को पत्र लिखा हुआ रखता था। हो गया। कौन रखता था? मोहन। सीधे पहुंचो फुल स्टॉप, घन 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 नाते से जाओ अपन जाए उठो। पक्का आ गया सब ना? अब बनाते बेटा, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे मोहन, लिख दिया। अब यह आपकी निगाह है फुल स्टॉप पे गई। ता था ती थी ते थे, किसकी पहचान? पास्ट की।
Past
किसमें लगी है? रखने में। रखने के लिए क्या होती है? हैव. तो पास्ट की पहचान है तो हैव की पास्ट फॉर्म लगाओ ना, तो हैव में जब ईडी लगता है तो क्या बनता है बेटा?
Yes sir.
हैड। अब देखो इधर, आपसे पूछा गया कि Mohan wrote past tense, Mohan played past tense, Mohan sang simple past, Mohan danced, Mohan did
Past past tense. Simple past. Simple past. Simple past.
simple past में बेटा, मोहन वाज, अब Mohan had.
Simple past. Simple past.
Simple past है, पास्ट इंडेफिनिट है, पास्ट टेंस है, ठीक है।
Yes sir.
आपसे कोई पूछे कि मोहन हैड ए कार, यह कौन सा टेंस है, तो कह देना यह पास्ट टेंस है, ठीक है।
Past. Yes sir.
अभी थर्ड फॉर्म नहीं आई। आधे से ज़्यादा लड़के हैड देखते हैं तो कहते हैं यह पास्ट परफेक्ट है बेटा।
Yes.
नहीं, हैड से पास्ट परफेक्ट नहीं बनता बेटा। हैड तो अभी पास्ट टेंस बनाया, देखो इधर पास्ट टेंस बनाया, यानी कि इतना काम हो गया बेटा।
Yes sir.
अब इसके पहले लिखा है लिखा हुआ, लिखने के अंदर क्या होती है बेटा? राइट, उसमें हुआ हुए हुई लगा। तो अभी आपको कंसेप्ट बताया कि पूरे अंग्रेजी ग्रामर में कार्य को परफेक्शन देने के लिए पास्ट पार्टिसिपल का प्रयोग करते हैं, यह वर्ब की अर्थ क्या रखती है? हुआ, हुए, हुई। तो जिस क्रिया में हुआ, हुए, हुई लगा है उसी की पास्ट पार्टिसिपल लगाते हैं हम। तो राइट माने लिखना, तो थर्ड फॉर्म की क्या होगी? रिटन। जैसे थर्ड फॉर्म लगाओगे बन जाएगा परफेक्ट, तो बन गया मोहन हैड रिटन। पत्र के अंग्रेजी बेटा ए लेटर, को के अंग्रेजी टू, अपने भाई His brother, में के अंग्रेजी इन द कमरा, In the room, बन गया बेटा।
His brother. In. In the room. Yes sir.
कोई कठिन हो समझ जाओ, कोई कठिन है क्या? देखो मोहन हैड बना पास्ट, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी बना परफेक्ट, तो जथा नामो तथा गुणों सिद्ध हो गया। बाकी नौटंकी चाहे लव लेटर लिखो चाहे एस्से लिखो, हमसे क्या मतलब यार, पक्का।
Yes sir.
अब इसके छह प्रकार, negative, interrogative, interrogative negative, double interrogative, double interrogative negative. मिटा दें, समझ आया ना?
Yes sir.
गुड। एक वाक्य और लेते हैं बेटा, सिखा बेटा, लड़कियाँ बगीचे में फूल तोड़ चुकी हैं, चुकी थी ना बेटा।
Yes sir.
जरा देख के बताइए बेटा कौन सा टेंस है?
Past
past perfect है। परफेक्शन देने के लिए हम लोग वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएँगे। बचा क्या? Past tense. Past tense की पहचान क्या होती है? ता, था, ती, थी, थे, थे। इसमें आया नहीं आया, तो रचना कर लेते हैं। चूँकि थी को हटा करके हम लोग जोड़ेंगे तोड़ा हुआ रखती थी। देखो अर्थ वही है कि नहीं? अरे यार रचना कर लिया, देखो रच, रचना सही है कि नहीं?
Yes sir.
दोनों का अर्थ एक ही होना चाहिए। लड़कियाँ फूल तोड़ चुकी थी या तोड़ के रखे थी, दोनों का अर्थ एक ही हुआ, उसी को हमने शुद्ध पढ़ दिया, बन गया।
Yes sir.
अब आप इसका ट्रांसलेशन करने जा रहे हैं बेटा, ठीक है?
Yes sir.
तो सब कौन रखती थी?
लड़कियाँ।
कर्ता सीधे पहुंचो, फुल स्टॉप, घन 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 नाते चीजा बन गया। लड़कियाँ के लिए बेटा The girls, देख रहे हो ना, ये आपकी निगाह है, फुल स्टॉप पे गई।
The girls.
ता, था, ती, थी, ते, थे, किसकी पहचान किसमें लगी?
Past tense. रखने में।
रखने की अंग्रेजी है, पास्ट की पहचान है, तो हैव की कौन सी फॉर्म जाएगी? Past form. तो द गर्ल्स हैड बना बेटा, ये सिद्ध कर रहे हैं। देखो ये आपसे पूछा गया the girls wrote Past indefinite tense, the girls played The simple past, the girls sang, The girls danced, The girls did, The girls were, the girls had, past indefinite हुआ बेटा।
Past tense. Simple past. Past. Simple past. Past Past indefinite.
The girls had a car, past tense है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, सिंपल पास्ट है। नहीं समझे, हैड देख करके पास्ट परफेक्ट ना कहना, क्योंकि अभी तो थर्ड फॉर्म आई नहीं। तो The girls had अभी बना है पास्ट टेंस ना बेटा।
Yes sir.
अब तोड़ा हुआ, तोड़ने के लिए बेटा प्लक, प्लक में हुआ हुए हुई लगा बोलो, प्लक्ड थर्ड फॉर्म लगेगा ना, हुआ हुए हुए।
Plucking. Pluck. Yes sir.
पूरे अंग्रेजी ग्रामर में कार्य को परफेक्शन देने के लिए पास्ट पार्टिसिपल का प्रयोग करते हैं। वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, अर्थ रखती है हुआ हुए हुई। तो the girls had plucked, the girls had बना पास्ट, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी बना जथा नामो तथा गुणों सिद्ध हो गया।
Perfect.
मेन वाक्य आपका बन गया। अब फूल तोड़ो चाहे हड्डी तोड़ो, बताओ क्या तोड़े?
Cool.
The flowers में क्या अंग्रेजी बेटा? इन द बगीचा
In the garden.
बन गया बेटा। The girls had plucked the flowers in the garden. Negative interrogative वो छह प्रकार जो बताया बना लोगे ना, पक्का कॉन्फिडेंस, गुड।
Yes sir.
अब देखो बेटा, एक स्कूल में एक लड़के ने अपने गुरुजी से पूछा, क्या पूछा ध्यान से देखो बेटा। एक लड़के ने अपने स्कूल में गुरुजी से पूछा, पूछा बेटा कि a letter was written by Ravi, यह कौन सा टेंस है गुरुजी?
Bye Ravi.
देखो तुम्हारे सामने है, और गुरुजी को टेंस निकालना नहीं आता था। ये सब समाज में कमी चल रही बेटा, इन सबको आपको दूर करना है, तब ज्ञान मजबूत होगा, और जब ज्ञान मजबूत होगा तो आप जीवन में विकास करोगे। लड़के ने पूछा गुरुजी a letter was written by Ravi, यह कौन सा टेंस है? तो गुरुजी ने कहा कि यह पास्ट इंडेफिनिट का पैसिव वॉइस है। बताइए बच्चे को सही जवाब मिला?
नहीं.
नहीं मिला बेटा। वह पूछ रहा है टेंस कौन सा है बेटा। एक चीज ध्यान रखना बेटा, टेंस कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। एक के कितने प्रकार? चार। तो चार तिहाई बारह।
बारह.
अंग्रेजों ने, अंग्रेजों ने समय को कुल बारह भागों में बांटा बेटा, कुल बारह भागों में बांटा।
Yes sir.
तो इस संसार का कोई भी वाक्य बनेगा तो नहीं बारह में बनेगा।
Yes sir.
तो टेंस निकालना सीखो। आपको सिखाया था बेटा कि कर्ता के ठीक बाद जो क्रिया आती है वही टेंस बनाती है। ए लेटर करता है तो बताइए ए लेटर वाज, यह कौन सा टेंस हुआ बेटा? पास्ट टेंस। क्या बना?
Past.
Past tense. और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी तो बना परफेक्ट।
Perfect.
तो लड़के ने गुरुजी को बताया, गुरुजी यह पास्ट परफेक्ट टेंस है।
तो गुरु जी ने हुक मार दिया कंठा, कहा कि मूर्खा चंद अगर ये पास्ट परफेक्ट है तो इसमें हैड और हैड लगना चाहिए ना। तो लड़के ने बताया गुरुजी हैड से परफेक्ट नहीं बनता है, परफेक्ट बनता है वर्ब की थर्ड फॉर्म से ना बेटा।
Yes sir.
तो द ए लेटर वाज, बताइए राम वाज कौन सा टेंस है? Past tense. मोहन वाज कौन सा टेंस है? Past tense. तो ए लेटर वाज कौन सा टेंस है? Past tense. और वर्ब की जो थर्ड फॉर्म लगी ये बना है परफेक्ट, तो बन गया ये पास्ट परफेक्ट। तो गुरुजी ने कहा कि अगर ये पास्ट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट का अर्थ भी होना चाहिए। लड़के ने कहा आइए समझाते हैं। ए लेटर माने एक पत्र, वाज माने था, रिटर्न माने लिखा हुआ, बाई माने द्वारा, रवि माने रवि। एक पत्र रवि के द्वारा लिखा हुआ था, लिखा हुआ था मतलब लिखा जा चुका था, चुका था। आगे बढ़ो, आए बात सुना, यानी कि यह टेंस वास्तव में कौन सा है? पास्ट परफेक्ट है।
Perfect.
आ गया समझ में?
Yes sir.
गुड। तो इस प्रकार से टेंस बनाना सीखो बेटा। टेंस ही नहीं क्लियर है तो फिर बेकार है पढ़ाई लिखाई। एक चीज और जान लो बेटा इसमें, पास्ट परफेक्ट टेंस के, पास्ट परफेक्ट टेंस के ट्विन सेंटेंस में, जुड़वा वाक्य में, एक वाक्य के दो भाग होंगे। पास्ट परफेक्ट टेंस के ट्विन सेंटेंस में, जुड़वा वाक्य में, ठीक है, जो कार्य पहले होता है उसे बनाया जाता है पास्ट परफेक्ट में, और जो कार्य बाद में होता है उसे बनाया जाता है पास्ट टेंस में या पास्ट इंडेफिनिट में, ठीक है। एक वाक्य लेते हैं और बनाते हैं बेटा। देखिए बेटा, जैसे लिखा रवि के आने के पहले मैं रसोई घर में खाना पका चुकी थी। साफ दिखाई दे रहा है कि नहीं? रवि के आने के पहले मैं रसोई घर में खाना पका चुकी थी। एक वाक्य है, इस वाक्य के कितने भाग हैं? दो। दोनों में पता करो कौन कार्य पहले हुआ कौन कार्य बाद में। रवि के आने के पहले मैं रसोई घर में खाना पका चुकी थी, इसका मतलब जब रवि आया तो उसके पहले खाना पक चुका था। जब रवि आया तो उसके पहले खाना, इसका मतलब यह बनेगा पास्ट परफेक्ट में और यह बनेगा पास्ट इंडेफिनिट में, ठीक है। अब इधर देखो, अंग्रेजी में एक वाक्य के कितने भाग? दो भाग। देख रहे हो ना हमारे हाथ? तो जो भाग बाईं तरफ होता है इधर, उसकी अंग्रेजी पहले लिखी जाती है। तो इसकी अंग्रेजी पहले लिखी जाएगी, लेकिन यह बनेगा किसमें? पास्ट परफेक्ट में, ठीक है। तो पहले रचना कर लो।
पका चुकी थी, क्या चुकी थी घटा करके पका हुआ रखती थी, यानी पका के रखती थी, पका हुआ रखती थी ना, बन गया बेटा।
रखती थी।
सबसे पहले कर्ता सीधे पहुंचो, फुल स्टॉप, घन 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 आते चले जाओ, बन गया। बोलो शुरू करो बेटा। मैं क्या अंग्रेजी, Full stop, full stop पहुंचो।
आई।
ता था ती थी ते थे, किसकी पहचान किसमें लगी?
पास्ट टेंस की।
रखने में। रखने की अंग्रेजी है, पास्ट की पहचान है तो हैव की कौन सी फॉर्म जाएगी बेटा?
Past form.
क्या हो जाएगा? Had.
Had.
I wrote
Past tense.
Past tense, past indefinite tense, simple past tense, तीनों एक ही चीज है बेटा। I played, I sang, I danced, ये सब पास्ट टेंस है बेटा।
Past. Past.
I did, I was और I had, Past indefinite.
Past. Past indefinite. Past indefinite.
तो I had a car,
Past indefinite.
I had a book, I had a pen.
Past. Past.
अभी यह केवल पास्ट बना बेटा, अभी परफेक्ट नहीं हुआ।
Yes sir.
परफेक्ट तब तक नहीं होगा जब तक वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो अभी केवल आपने बनाया क्या?
नहीं आएगी।
पास्ट। अब उसके पहले लिखा पका हुआ, पकाने के लिए बेटा कुक, कुक में हुआ हुए हुई लगा बोलो, जैसे ही थर्ड फॉर्म लगेगी बन जाएगा क्या?
Cooked.
परफेक्ट। तो बन गया पास्ट परफेक्ट, ठीक है। अब मेन वाक्य बन गया। अब चाहे चावल पकाओ चाहे खाना पकाओ, हमसे क्या मतलब, बताओ क्या पकाएं। द फूड में क्या अंग्रेजी, इन द रसोई घर, इन द किचन।
The kitchen.
अब पहले क्या अंग्रेजी में बिफोर, बी धन फोर बराबर बिफोर, रवि के आने के पहले past tense, Ravi came, Ravi Came बन गया बेटा, पूरा वाक्य आपका बन गया।
Before. Came.
I had cooked the food in the kitchen before Ravi came. आ गया होगा समझ में पक्का। अब इसके जो है छह प्रकार बना लेना बेटा, नहीं एक ठो बता दें, आ गया, क्लियर हो गया कि नहीं? एक ठो बता देते बेटा। कभी कभी ऐसा भी वाक्य आएगा बेटा, इस समय आ गया, छह प्रकार बना लोगे ना।
Yes sir.
जैसे लिखा है बेटा, डॉक्टर के आने के बाद रोगी मर गया, रोगी मर गया, ये वाक्य है बेटा। एक वाक्य के कितने भाग हैं? दो। पता करो कौन कार्य पहले हुआ कौन कार्य बाद में। देखो ये लिखा है डॉक्टर के आया उसके बाद रोगी मरा, यानी कि डॉक्टर आया तो ये बनेगा किसमें? पास्ट परफेक्ट में। रोगी मर गया है बनेगा पास्ट। यह कार्य बाद में हुआ ना, तो इसको हम लोग बनाएंगे किसमें बेटा? पास्ट इंडेफिनिट में।
ना बेटा?
Yes sir.
और बताया था एक वाक्य के दो भाग हैं, जो भाग बाईं तरफ होगा उसकी अंग्रेजी पहले की जाएगी। तो यह कार्य पहले हुआ, इस, यह कार्य बाद में हुआ, यह कार्य पहले हुआ, तो ये इसको हम पास्ट इंडेफिनिट बनाएंगे। क्या बनेगा? द पेशेंट ना मर गया, बोलो डाइड ना बेटा। बाद के अंग्रेजी क्या लगाओगे? आफ्टर। डॉक्टर आ चुका था, बोलो the doctor had come came come, third form में गई ना बेटा, पढ़ो बन गया। The patient died after the doctor had come. देखो पोजीशन ये पढ़ा आपने आज, ये पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट का पास्ट पास्ट, पास्ट का पास्ट पास्ट परफेक्ट। तो देखो ये पास्ट परफेक्ट बना बेटा, पक्का बना लोगे ना? आज इतने रह दो, थैंक यू।